Now students cot theta is equals to seven by eight दिया है, ठीक है ना? और हमें निकालना, अब हमें पता है बच्चों, देखिए पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, है ना, ये होता है आपका साइन रेशियो, यानी कि sine theta this perpendicular upon hypo, फिर होता है आपका cos theta base upon hypo, फिर होता है आपका tan theta perpendicular upon base, और साइन का reciprocal cosec theta, cosec theta hypo upon perpendicular, और कॉस का reciprocal sec theta hypo upon base, और टेन का रेसिप्रोकल cot थीटा होता है आपका base upon perpendicular. Okay, now अब उसने cot थीटा आपको दे दिया, यानी कि हमारे पास बच्चों सपोज कोई राइट एंगल ट्राइंगल है इस तरीके से, ठीक है ना, मान लीजिए ट्राइंगल ए बी सी है, ठीक है, और ये एंगल सी पे थीटा हम अज्यूम कर ले रहे हैं, यहाँ पर एक्यूट एंगल थीटा, ठीक है ना। अब उसने बोला बच्चों find the value of part one, this expression one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta, ठीक है ना। ओके, नाउ अब सुनिए, निकाल लीजिए साइन और कॉस, कैसे, इंफॉर्मेशन दी हुई है, cot थीटा आपको दिया हुआ है कितना, सेवन बाई एट, है ना। तो कॉट क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, है ना। और आपको पता है बच्चों, मैंने आपको बताया है कि जो भी एंगल थीटा होता है उसके ऑपोजिट वाला बनेगा आपका क्या, परपेंडिकुलर। तो ए बी हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर, 90 के ऑपोजिट वाला जो होगा वो हमेशा हाइपो, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका हाइपो, और ये बेस बनेगा आपका बेस, बेस तो है ही, मतलब परपेंडिकुलर को छोड़ के जो बच जाएगा वो बेस, ठीक है ना। नाउ अब बेस को आपको सेवन के अज्यूम करना पड़ेगा, बेस हो गया कितना, सेवन के, परपेंडिकुलर एट के, कलर चेंज कर देता हूँ, बेस हो गया आपका सेवन के, ठीक, परपेंडिकुलर हो गया एट के। तो बच्चों हाइपो निकाल लीजिए पाइथागोरस थ्योरम लगा के, तो एसी का स्क्वायर, ये एसी लिखा हुआ है, एसी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, है ना। Hypo square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। परपेंडिकुलर क्या है, एट के, तो एट के का स्क्वायर प्लस बेस में सेवन के, तो सेवन के का स्क्वायर, यहां से आ जाएगा आपके पास AC square is equals to eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर और के का स्क्वायर के स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और के का स्क्वायर के स्क्वायर आपके पास हो जाएगा, ठीक है। अब यहां से आ जाएगा आपके पास कितना, Sixty four plus forty nine, nine plus four होता है थर्टीन और वन जाएगा तो four plus one five plus six eleven K square. ठीक, तो A C is equals to check कर लीजिएगा calculation, root of 113 K square. अब के स्क्वायर तो स्क्वायर रूट के बाहर आ जाएगा, उसका स्क्वायर रूट के हो जाएगा और रूट ओवर 113 बचेगा आपके पास। चेक कर लीजिए। ठीक, नाउ अब ध्यान से चेक करिए, इसका पार्ट वन हम सॉल्व करते हैं और पार्ट वन सॉल्व करने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, सबसे पहले sine theta and cos theta की जरूरत हमें पड़ेगी, ठीक है ना। ध्यान सुनो, तो सबसे पहले हमने साइन थीटा निकाल लिया स्टूडेंट्स। यहाँ पर क्या होता है बताइए, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, है ना। परपेंडिकुलर एट के और हाइपो अभी अभी निकाला है हमने, कितना, के रूट, हाइपो लिख देता हूं, के रूट ओवर 113 आ रहा है। ठीक, तो साइन थीटा हो जाएगा कितना आपका यहाँ पर, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, है ना। तो साइन थीटा परपेंडिकुलर एट के अपॉन में हाइपो, हाइपो कितना है, के रूट ओवर 113, के से के कैंसिल, और यहां से आगे आपके पास sine theta is equals to eight divided by root over one one three, ठीक है ना। मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये आ गया आपके पास साइन थीटा, ठीक, ओके। नाउ अब इसी तरीके से आप चाहें तो आप बच्चों कॉस थीटा भी निकाल सकते हैं। Cos theta is equals to क्या होता है, कॉस बेस देख लीजिए, cos theta base upon hypo, ठीक है ना। तो बेस कितना है आपका सेवन के और हाइपो कितना है के into root over one hundred thirteen. के से के आपका कैंसिल हो जाएगा और आंसर आएगा आपका seven divided by root over one one three. मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। ओके, नाउ ये चीज है। अब मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूँ, पार्ट वन पहले लूंगा, लेकिन पार्ट वन को और इजी करने के लिए एक बात ऐसे ही बता देता हूँ, सुन लीजिए, इधर आइए। पार्ट वन क्या लिखा है बच्चों, पार्ट वन One plus sine theta into one minus sine theta, है ना? One plus sine theta into one minus sine theta divided by, नीचे क्या भाई चेक कर लेते हैं, one plus cos into one minus cos, है ना? One plus cos theta into one minus cos theta. अब बच्चों ये बताओ, वैल्यू आप रखने को रख दो, मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन उससे पहले एक सिंप्लीफिकेशन हो सकता है ना, यहाँ पर चेक करिए क्या दिखाई पड़ रहा है, A plus
सर आइडेंटिटी लग सकती है।
सर आइडेंटिटी लग सकती है।
yes A plus B, हाँ A plus B into A minus B.
Minus
अब जिनको नहीं पता उनके लिए, हाँ जिनको नहीं पता है, मान लो भाई किसी बच्चे को नहीं पता होगा तो क्या कर लोगे।
A square minus B square.
सुनो, जिस बच्चे को नहीं पता उनके लिए, बच्चों आपने पढ़ा है टेंथ क्लास नाइन्थ क्लास में A plus B into A minus B क्या होता था आपका, A square minus B square, सही है। तो चेक कर लीजिए, ए की जगह क्या दिखाई पड़ रहा है, वन, और बी की जगह साइन थीटा, तो A plus B into A की जगह वन और बी की जगह साइन थीटा, तो A plus B into A minus B, तो क्या आना चाहिए, ए का स्क्वायर, ए की जगह वन यानी कि वन का स्क्वायर और माइनस बी की जगह साइन थीटा और साइन थीटा का होल स्क्वायर, सही है।
sine square theta.
और इसी तरीके से डिवाइडेड बाय नीचे भी यही हो रहा है, A plus B into A minus B, तो A square minus B square, A की जगह वन तो वन का स्क्वायर माइनस बी की जगह कॉस थीटा, तो कॉस थीटा का स्क्वायर। बस अब वैल्यू रखिए और सॉल्व करिए। सॉल्व करने से पहले एक बात और बता दूं, वन का स्क्वायर वन ही होता है, माइनस यहाँ हमें रखना है क्या, पहले लिख के दिखा देता हूँ, साइन थीटा का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय नीचे वन का स्क्वायर वन और माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। तो यहां से आ जाएगा आपके पास वन माइनस, अब ध्यान दीजिएगा बच्चों, साइन थीटा की जगह आप क्या रखेंगे बच्चों, eight upon root one one three, है ना। तो साइन थीटा की जगह eight upon root one one three और इसके ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है। इसी तरीके से नीचे वन माइनस कॉस थीटा की जगह आप क्या रखोगे, seven upon root one one three, है ना, seven upon root over one one three और इसके ऊपर स्क्वायर लगेगा। तो यहां से आ जाएगा, ध्यान से चेक करिएगा, वन तो वन है, कोई दिक्कत नहीं, माइनस, अब बच्चों ये स्क्वायर जो है ना, अब ये मैं एक चीज अलग से करके दिखा देता हूं तो आप परेशान मत होना। एट अपॉन, जिन बच्चों को नहीं पता उनके लिए बता रहा हूं, ये जैसे ये स्क्वायर लगा तो ये इसको भी मिलेगा और इसको भी मिलेगा, मतलब एट का स्क्वायर और नीचे हो जाएगा root over one one three का स्क्वायर, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और नीचे ये स्क्वायर स्क्वायर रूट को हटा देगा तो वन वन थ्री आपके पास आएगा। ठीक, तो वन माइनस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और नीचे स्क्वायर रूट हट जाएगा, डिवाइडेड बाय ये न्यूमरेटर हो गया आपका, और डिनोमिनेटर में ये जो लिखा है पूरा ये न्यूमरेटर था, वन तो ऐसे ही रहेगा आपके पास, माइनस ये स्क्वायर सेवन को मिलेगा, सेवन का स्क्वायर यानी कि seven into seven forty nine और डिवाइडेड बाय ये square root over one one three के स्क्वायर रूट को हटा देगा, ठीक। अब इसको कैसे करेंगे, इसके आगे इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए बस, one thirteen into one, one thirteen minus sixty four divided by, ये हम न्यूमरेटर सॉल्व कर रहे हैं, डिवाइडेड बाय वन वन थ्री, नीचे one hundred thirteen into one, one hundred thirteen minus forty nine divided by one one three, one one three से वन वन थ्री कैंसिल। अब ऊपर बचा क्या वन हंड्रेड थर्टीन माइनस सिक्सटी फोर और नीचे बचा क्या वन हंड्रेड थर्टीन माइनस फोर्टी नाइन। तो वन हंड्रेड थर्टीन माइनस सिक्सटी फोर कर लो भाई, one one three minus sixty four, thirteen minus four nine, और यहाँ बचेगा टेन माइनस फोर्टी नाइन बच जाएगा। ऊपर हो गया फोर्टी नाइन और नीचे हो गया आपके पास कितना सिक्सटी फोर है ना, थर्टीन माइनस नाइन फोर बचेगा sixty four. So the answer is forty nine by sixty four. तो पार्ट वन का आंसर कितना आ रहा है forty nine by sixty four. Okay, check कर लीजिए, चेक कर लीजिए भाई आंसर शीट से, फोर्टी नाइन बाय सिक्सटी फोर क्या यही आ रहा है? चेक कर लो फटाफट, चेक कर लीजिए,
यस सर यही आ रहा है।
ठीक है ना। बढ़ते हैं पार्ट टू की तरफ। कह रहा है कॉट स्क्वायर थीटा निकाल के दिखाओ, ठीक है ना, तो ध्यान से चेक करिए, कुछ नहीं करना, हाँ ध्यान से चेक करिए बच्चों।
सर cot थीटा का होल स्क्वायर।
सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे, cot थीटा, यहाँ साइड में निकाल लें cot थीटा। अब बच्चों चेक कर लीजिए जरा ध्यान से, यहाँ पर cot थीटा क्या होता है, cot theta base upon perpendicular है ना, तो थीटा के लिए बेस क्या है सेवन के और परपेंडिकुलर एट के, तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर यानी कि सेवन के upon base upon परपेंडिकुलर।
sir cot theta तो क्वेश्चन में दिया हुआ है।
क्वेश्चन में दिया हुआ है, अच्छा चलो कोई बात नहीं, फिर बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ये कैंसिल, और cot थीटा हो गया आपका कितना, सेवन बाई एट, जो कि दिया था, डायरेक्ट भी ले सकते थे, और मैंने आपको क्लास में पढ़ाया हुआ था, जिन बच्चों को नहीं याद है तो याद कर लें। कॉट स्क्वायर थीटा का मतलब ही क्या होता था, cot थीटा का होल स्क्वायर, यही मतलब होता है इसका, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा cot थीटा की जगह क्या रखोगे, सेवन बाई एट, ये स्क्वायर सेवन को मिलेगा, इसको सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। इसका भी आंसर इत्तेफाक से वही आ रहा है, क्योंकि ये और ये सेम बातें लिखी हुई हैं, मीन्स ये भी सॉल्व करके कॉट स्क्वायर थीटा के इक्वल आएगा। ये मैं आपको बाद में सिखाऊंगा जब ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हम पढ़ेंगे। ओके।